इस वीडियो में प्रश्न तेरह का हल करेंगे। देखिए इसमें क्या कहता है, माइनस एक में क्या जोड़ा जाए कि सात बट्टा पाँच प्राप्त हो। देखिए एक उदाहरण के द्वारा इसे समझाने का कोशिश करते हैं। देखिए अगर आपसे पूछा जाए, देखिए एक संख्या ले लेते हैं जैसे पाँच, पाँच में क्या जोड़ेंगे कि पंद्रह प्राप्त हो, ठीक है, यानी पाँच में कितना जोड़ेंगे कि पंद्रह हो जाएगा, तो आप कहेंगे दस, ठीक है। देखिए ये आसान है, आप आसानी से बता दिए, लेकिन इस प्रकार अगर बट्टे में रहे या कुछ बड़ी संख्या रहे तो आप कैसे बताएंगे। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले आपको सोचना होगा कि देखिए इसमें कि दस कैसे प्राप्त होगा। तो थोड़ा ध्यान दें कि अगर पंद्रह में अगर पाँच घटा देंगे तो ये दस प्राप्त हो जाएगा, ठीक है, यानी पाँच में क्या जोड़ेंगे, दस जोड़ेंगे, यानी देखिए पंद्रह में इसको घटा देंगे तो कितना आ गया, दस, यानी ये संख्या प्राप्त हो रहा, ठीक है। तो इसी तरह इसको भी हल करेंगे। हल करने के बाद जो आंसर प्राप्त होगा, जो उत्तर आएगा, उसको भी हम लोग जांच करना सीखेंगे, ठीक है। तो देखिए इसको हल करते हैं, तो यहाँ लिखेंगे देखिए अभीष्ट संख्या, अभीष्ट संख्या। देखिए आप कहेंगे अभीष्ट का मतलब क्या है, देखिए आगे इसे स्पष्ट करेंगे अभीष्ट का मतलब क्या है, आप देखते जाएं। देखिए इसी प्रकार देखिए यानी माइनस एक में क्या जोड़ेंगे इतना होगा, तो क्या किए इसमें इसको घटा दिए, उसी प्रकार देखिए इसमें हम इसको घटा देंगे, यानी सात बट्टा पाँच में किसको घटाएंगे, एक को नहीं माइनस एक को। जब भी माइनस वाला संख्या घटाएंगे तो इस प्रकार ब्रैकेट देंगे, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना है। तो यहाँ से देखिए सात बट्टा पाँच और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसका हर में देखिए एक लिख देंगे, यानी इसके नीचे एक लिख दिए, एक लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। देखिए पाँच और एक का लॉस हो लेंगे, एलसीएम कितना होगा, पाँच होगा, ठीक है। तो देखिए अगर भिन्न वाला जोड़ आप जानते हैं तो इस चीज़ को समझने में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो देखिए पाँच एक के पाँच, तो इसको एक से गुना करेंगे, ठीक है, और एक से अगर देखिए लॉस हो कितना आया पाँच, एक से पाँच को भाग देंगे, भागफल कितना आएगा पाँच, तो इसको अंश को पाँच से गुना कर देंगे। तो यहाँ से देखिए ये सात एक के सात हो गया और ये पाँच एक के पाँच और ये बट्टा पाँच। तो देखिए ये सात पाँच कितना आ गया, बारह बट्टा पाँच, ये आंसर आ गया, ठीक है। शायद आप इसको पूर्णांक में लिख सकते हैं। देखिए पाँच से बारह को भाग देंगे, पाँच दूनी दस, दो शेष बच गया, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं। देखिए ये दो आया, ये पूर्णांक में हो गया, और ये नीचे में जो शेष है इसको अंश में ले जाएंगे और इसको ले आएंगे हर में, तो दो पूर्णांक दो बट्टा पाँच आप इस प्रकार लिख सकते हैं, ठीक है।
तो दो पूर्णांक दो बट्टा पाँच लिखे या इतना भी, इतना लिख के भी आंसर आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चाहे वह इतना लिख दें उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखिए इतना प्राप्त हो गया। अब इसको थोड़ा समझ लेते हैं, अभीष्ट का मतलब क्या है। देखिए अभीष्ट का मतलब देखिए जो प्रश्न को चाहिए, ठीक है, प्रश्न को जो चाहिए हम वही चीज दे रहे हैं। देखिए माइनस एक में क्या जोड़ा जाए, माइनस एक में क्या जोड़ेंगे कि सात बट्टा पाँच हो जाएगा, तो इसका आंसर है बारह बट्टा पाँच, यानी माइनस एक में बारह बट्टा पाँच अगर जोड़ देंगे तो सात बट्टा पाँच प्राप्त हो जाएगा। यानी माइनस एक में क्या जोड़ें, यानी वही संख्या हम ज्ञात कर लिए। अभीष्ट का मतलब वही संख्या, यानी प्रश्न को जो चाहिए हम वही चीज़ दे रहे हैं, ठीक है। अभीष्ट संख्या यानी उसी संख्या के बारे में हम बात कर रहे हैं। अभीष्ट उत्तर भी लिख सकते हैं, अभीष्ट संख्या भी लिख सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ से आपका कंफ्यूजन दूर हो जाना चाहिए कि अभीष्ट का मतलब वही संख्या जो प्रश्न को चाहिए। प्रश्न को क्या चाहिए कि माइनस एक में क्या जोड़ेंगे, क्या यानी कौन सी संख्या जोड़ेंगे, हम वही संख्या बता रहे हैं, अभीष्ट संख्या यानी वही संख्या सात बारह बट्टा पाँच है, ठीक है। अब देखिए इसका आंसर को जांच कैसे करेंगे। अब यहाँ देखिए माइनस एक है, इसमें अभी जो रिजल्ट आया क्या आया, बारह बट्टा पाँच, यानी इसको अगर जोड़ेंगे, जोड़ने के बाद सात बट्टा पाँच अगर आ गया तो इसका मतलब जो उत्तर आया वो सही है, ठीक है। तो देखिए उसी प्रकार हल करेंगे, इसके एलसीएम हो गया पाँच, तो ये पाँच से गुना होगा और ये बारह, पाँच एक पाँच, एक से गुना होगा तो कितना हो गया माइनस पाँच और ये बारह बट्टा पाँच। तो देखिए बारह में जैसे पाँच घट जाए कितना होगा, माइनस में रहेगा तो क्या होगा, जैसे देखिए आपका दुकान में पाँच रुपया कर था, आप दुकानदार को बारह रुपया दे दिए, ठीक है, तो सात रुपया आपको घुमा के दे देगा क्योंकि पाँच रुपया वो काट के रख लिया। तो यहाँ से देखिए सात बट्टा पाँच आ गया, यहाँ देखिए सात बट्टा पाँच है, इसका मतलब आंसर आपका सही है, ठीक है। इस प्रकार आप जांच करके देख सकते हैं, ठीक है। वीडियो अंत करते हैं, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।